हाय फ्रेंड्स, जब भी आपको रेस्टोरेंट होटल की याद सताए तो एक पत्ता गोभी लेना और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपीबनाना। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब रेसिपी आप ये घर पे बनाना कम लागत में। रेस्टोरेंट और होटल से भी अच्छा ये बनके तैयार होगा। इतना टेस्टी, इतना लाजवाब कि आप रेस्टोरेंट और होटल जाना, ढाबे पर जाना भूल जाएंगे। इसको इस तरीके से कट कर लेना, ये पत्ता गोभी इस तरीके से कट कर लेना पूरा अच्छे से। ये देखिए बहुत अच्छा गो, पत्ता गोभी है, गठा हुआ है एकदम। इसको ऐसे से हम कट कर लेंगे। उसके बाद हम एक ले लेंगे कद्दूकस। कद्दूकस लेके और इसको हम कस लेंगे। आप चाहें तो इसे पतला पतला कर, बारीक कट करके उसके बाद चॉप भी कर सकते हैं चॉपर से। और ये इस तरीके से अच्छे से चॉप हो जा, कद्दूकस हो जाता है। इतनी अच्छी रेसिपी है, मैं आपको बनाने वा-, आपको बना के दिखाने वाली हूँ कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी। मैंने सारा बंधा जो है पत्ता गोभी जो है वो मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो शिमला मिर्च भी कद्दूकस कर सकते हैं, प्याज भी कद्दूकस कर सकते हैं, लेकिन आप, मैंने इसलिए दिखा दिया कि आप चॉपर से भी चॉप कर सकते हैं, कैबेज को भी, उसको भी आप पत्ता गोभी को भी चॉप कर सकते हैं इस तरीके से। और इसमें हमने एक शिमला मिर्च, एक प्याज और एक गाजर ले ली है। इसको भी हम इस तरीके से बारीक चॉप कर लेंगे। और बहुत बारीक चॉप करना है, बिल्कुल भी इसमें बड़े टुकड़े नहीं रहने चाहिए। जैसे हमने, जैसे पत्ता गोभी है उसी तरीके से सेम उतना ही बारीक इसे हमें चॉप करना है इस तरीके से। आपके पास अगर इलेक्ट्रिक चॉपर है तो आप उससे भी चॉप कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसमें ये इस तरीके का ये चॉप हुआ है, ये हमने ये इसमें मिक्स कर दिया। अब हम इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को भी इसी तरीके से इसमें चॉप कर लेंगे बारीक बारीक। आप चाहें तो उसका पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने चॉपर में चॉप कर दिया तो थोड़ा सा जब लहसुन के टुकड़े आएंगे और लहसुन इसमें ज़्यादा ऐड होगा तो इस जब छोटे-छोटे टुकड़े आएंगे तो फिर वो बहुत ही अच्छा टेस्ट देंगे और फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आएगा उसका। अब हमने जो ये कैबेज और शिमला मिर्च, प्याज और गाजर ये सब चॉप करके रखा है, इसको हम थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ी देर के लिए 10 मिनट के लिए हम अलग साइड में रख देंगे, जिससे कि नमक इसलिए डाल दिया है कि जो भी इतना जो इसका एक्स्ट्रा पानी हो वो सारा निकल जाए।
इसे ऐसे निकाल देना है, रख देना है। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। अब हम एक कपड़ा ले लेंगे, कोई भी कॉटन का या कोई भी कपड़ा ले लेंगे और इसको इसकी हम इतना निचोड़ेंगे, इसकी जान निकाल देंगे। इतना ज़्यादा हमें करना है कि एकदम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रह जाना चाहिए। अच्छे से इसका पानी निचोड़ लेना है, इतना ज़्यादा अच्छे से निचोड़ना है। और इसको पानी को फेंकना नहीं है। आप इससे आप आटा गूँथ सकते हैं या पकौड़ियाँ या कुछ भी बना रहे हैं तो उसमें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। देखिए कितना सारा पानी इसमें निकल के आया है। ऐसे इस तरीके से हम अच्छे से निचोड़ निचोड़ के इसका हम पूरा जूस निकाल देंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे, थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, भुने हुए जीरे का पाउडर है, और इसमें थोड़ा सा ही नमक ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हमने पहले से ही इसमें नमक ऐड कर रखा है तो थोड़ा सा इसमें रह गया है। जो मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च चॉप करके रखी थी उसका आधा हम इसमें डाल देंगे, आधा हम इसके आगे यूज़ करेंगे। इसमें हम ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लोर, एक कटोरी मैंने लिया है, या क्वांटिटी में देखें तो दो टेबल स्पून है। इसको हम इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें आप मैदा, अरारोट इसमें ऐड या फिर जैसे कॉर्नफ्लोर ही आप इसमें ऐड कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, या ब्रेड क्रम भी इसमें बारीक करके ऐड कर सकते हैं। इसके हम छोटे-छोटे लड्डू बना लेंगे, जैसे नींबू होता है या फिर छोटे-छोटे नींबू से भी छोटे हम इसमें बना लेंगे। जो भी आपको जैसा शेप आपको पसंद हो, जितना बड़ा आपको सॉरी पसंद हो उस तरीके से बने कर लीजिएगा। सारे लड्डू मेरे बन चुके हैं। अब हम इसमें पानी सॉरी ये ऑयल गरम होने के लिए रख दिया था। अब इसको इसमें हम जो भी जितने भी इसमें लड्डू आ जाएंगे वो सारे इसमें हम ऐड कर देंगे और इसे हमें ब्राउन होने तक पका लेना है। दोस्तों इतनी अच्छी ये रेसिपी बनेगी, आप सोच भी नहीं सकते, इतना टेस्टी लगेगी कि आप कमेंट करके आप मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। रेस्टोरेंट, ढाबे और होटल से भी अच्छी ये रेसिपी आप अपने घर पे बना सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए ब्राउन कलर का हो गया है। अब हम इन्हें ये सारे जो, जो भी हमने बनाया है ये लड्डू सारे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और सेम कढ़ाई में ही थोड़ा सा ऑयल रख के डाल देंगे एक चम्मच हम जीरा, और जो हमने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का जो चॉप करके रखा था वो सारा हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें हम दो मीडियम साइज़ के प्याज लेंगे और इन्हें भी ऐसे लंबे लंबे साइज़ में काट कर लेना है। और ऐसे ही बहुत ज़्यादा देर तक हमें पकाना नहीं, बस इसे हल्का सा सॉल्टी करना है जिससे इसका जो पानी है वो एक्स्ट्रा जो पानी है वो मर जाए बस। और ये हमने जो पत्ता गोभी था, उसको मैंने दो एक कटोरी निकाल के अलग रख दिया था, वो भी इसमें हम ऐड कर देंगे। और इस तरीके से इसको बस इसका पानी मरने तक ही हमें करना, हल्का सा ही सॉल्टी करना है। ये देखिए इस तरीके से कर लेना है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, कुछ सॉसेस ऐड कर देंगे। ये मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। नमक थोड़ा सा ही ऐड करेंगे क्योंकि सॉसेस में भी नमक होता है। काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे एक चम्मच और एक दो बड़े चम्मच हमने चिली चिली सॉस लिया है। एक चम्मच हमने टोमेटो सॉस लिया है। एक चम्मच ही हमें सोया सॉस लेना है और दो बड़े चम्मच ही हमने लिया है इसमें विनीगर। वाइट विनेगर या ब्लैक विनेगर जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसको थोड़ी देर के ही पकाना है। ये हमने लिया है कॉर्नफ्लोर, ये हमने घोल के रख लिया है। इसको हमें थोड़ा थोड़ा करके इसमें हमें ऐड करना है, एक साथ नहीं ऐड करना है। और उसके बाद ही हमें इसमें पानी डाल देना है। देख लेना है कि कितना गाढ़ा या पतला जैसा भी हमें ग्रेवी जैसी रखनी है, उस हिसाब से हमें इसमें कॉर्नफ्लोर जो हमने घोल बना के रखा है वो ऐड कर देना है। बस उतने में ही देखिए ये इतना गाढ़ा गाढ़ी ग्रेवी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम ये जब बॉयल्ड होने लगा, एक उबाल आ जाएगा, तो जो हमने लड्डू बना के रखे हैं, जो पकौड़ियाँ बना के रखी हैं, वो सारी हम इसमें ऐड कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, आप जैसा अंदाज़ा लगा रहे हैं सेम वही रेसिपी है। जी आइए हम बना रहे हैं वेज मंचूरियन। बच्चों की पसंद, बड़ों की पसंद, सबकी पसंद का ये मंचूरियन जो हम ढाबे पे या रेस्टोरेंट पे या होटल में खाने जाते हैं, वो आप आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं। बहुत ही आसान है। ये देखिए बन के कितना अच्छा, कितना टेस्टी बन के तैयार हुआ है। आ, आ रही ना आपको रेस्टोरेंट और होटल की याद? नहीं आएगी, क्योंकि आप उससे भी अच्छा टे, टेस्टी मंचूरियन अपने घर पे बना सकते हैं। इसके साथ आप इसे चाउमीन खा सकते हैं या आप चावल भी ले सकते हैं। अगर आपको स्टार्टर में इसको रखना है तो आप इसे ड्राई मंचूरियन बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। ये रेसिपी सिर्फ आपके लिए है और इतनी आसान सी रेसिपी मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। आपको मैं आपको अभी कट करके दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो आप इंजॉय कीजिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करते जाइएगा। आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को, को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा क्योंकि इस तरीके की आसान और टेस्टी सी रेसिपी लेके आती रहती हूँ मैं। तो फिर मिलूँगी नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thanks for watching.